The monk who sold his Ferrari इस किताब में हिमालयन योगी 4000 वर्ष से करते आ रहे visualisation इस अद्भुत टेक्निक के बारे में बताया है। इस किताब में बताया है कि योगी रमन जब किशोर अवस्था में थे तो उनमें आत्मविश्वास की कमी थी, क्योंकि वह अपनी उम्र के दूसरे लड़कों से छोटे दिखाई देते थे, इसलिए वे खुद को असुरक्षित समझने लगे थे और स्वभाव से शर्मीले हो गए थे। इस कमजोरी को दूर करने के लिए योगी रमन ने उनके गुरु द्वारा दिखाए गए visualisation टेक्निक का इस्तेमाल करना शुरू किया। Visualisation के लिए वहां के योगी एक खूबसूरत शांत झील के स्थिर पानी का इस्तेमाल करते थे। योगी रमन भी इस स्वर्गीय स्थान की यात्रा करते थे और वे जिस प्रकार का व्यक्ति बनने की आशा करते थे वैसी छवियों के लिए वह इस झील का पिक्चर स्क्रीन के रूप में प्रयोग करते थे। कुछ दिनों तक वह अपने आप को एक मजबूत नेता के रूप में खड़ा हुआ, लंबा और शक्तिशाली रौबदार आवाज में बोलता हुआ देखते थे। दूसरे कुछ दिनों में वह अपने आप को उस रूप में देखते थे जैसा वह बड़े होने के बाद बनना चाहते थे। एक बुद्धिमान संत जो विशाल आंतरिक शक्ति का भंडार और चारित्रवान हो, अपने जीवन में वह जो भी गुण विकसित करना चाहते थे उनको पहले वह झील की सतह पर देखते थे। कुछ ही महीनों में योगी रमन वह व्यक्ति बन गए जिसे उन्होंने मानसिक रूप में बनते हुए देखा था। दोस्तों, अगर आपने the monk who sold his Ferrari इस किताब को पढ़ा है तो उसमें उन्होंने एक अद्भुत टेक्निक बताई है, एक लाइफ चेंजिंग टेक्निक बताई है जिसे वो झील का रहस्य कहते हैं और इसी टेक्निक को दुनिया भर में visualisation के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, पर्सनली इस टेक्निक ने मुझे बहुत बहुत बेनिफिट दिया है, चाहे वो मेरे रिलेशनशिप को अच्छा करना हो, मेरी फाइनेंशियल कंडीशन को अच्छा करना हो या मेरी लाइलाज बीमारी अल्सरेटिव कोलाइटिस को ठीक करना हो। इसके लिए इस टेक्निक ने मेरे लिए चमत्कारिक रूप से काम किया है। और इस किताब में लेखक बताते हैं कि इस टेक्निक को हिमालयन योगी 4000 वर्ष पूर्व से करते आ रहे हैं। तो वो कैसे करते थे इस टेक्निक को और हम भी हमारे लाइफ में इसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं, यह डिटेल में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो को अंत तक देखना दोस्तों, क्योंकि एक लाइफ चेंजिंग टेक्निक, जो व्यक्ति आप बनना चाहते हो वैसे आप बन जाओगे। कैसे बनते हैं इसे अभी हम कंटिन्यू करेंगे, एक भी पॉइंट मिस मत करना। दोस्तों, इस किताब में बताया है कि हिमालय स्थित जो सिवाना के संत है उनके पास अपनी इच्छाओं को पूरी करने का, चाहे वो इच्छा कितनी भी साधारण क्यों ना हो, उसे पूरी करने का एक कारगर तरीका था जिसका इस्तेमाल वो करते थे। और ये टेक्निक इतनी कारगर है दोस्तों, हम में से कोई भी इसे इस्तेमाल कर सकता है और इसके अद्भुत रिजल्ट प्राप्त कर सकता है। जैसे अगर आप एक लॉयर है और आप संपत्ति बढ़ाना चाहते हैं तो यह टेक्निक आपके लिए काम की है। अगर आप एक गृहिणी है, हाउसवाइफ है और एक धनाढ्य पारिवारिक जीवन जीना चाहती है तो यह टेक्निक आपके लिए काम की है। अगर आप एक स्टूडेंट है और बहुत ही जबरदस्त पढ़ाई करना चाहते हैं तो यह टेक्निक आपके लिए चमत्कारिक रूप से काम करती है। अगर आप एक सेल्समैन है और अपनी सेल्स को बढ़ाना चाहते हैं तो यह टेक्निक आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होती है। अगर आपको कोई बीमारी है और उसे आप ठीक करना चाहते हैं तो यह टेक्निक आपको बहुत बहुत हेल्प करती है, जैसे उसने मुझे हेल्प किया है।
इस तकनीक को सिवाना के संत झील का रहस्य कहते थे। इसका प्रयोग करने के लिए ये गुरु प्रातःकाल में सुबह चार बजे उठ जाते थे, क्योंकि प्रातःकाल में चमत्कारिक पूर्ण विशेषताएं होती है। उसके बाद पहाड़ी मार्गों से नीचे उतरकर एक खुले हुए स्थान पर पहुंच जाते थे। इस खुले स्थान के किनारे नीले रंग की पानी की झील थी, जो छोटे कमल के हजारों फूलों से आच्छादित थी। झील का पानी आश्चर्यजनक रूप से स्थिर और शांत था। यह वास्तव में एक अलौकिक दृश्य था। संत झील के स्थिर जल में देखते थे और उसमें अपने सपनों का कल्पना दर्शन करते थे, उनको सत्य में परिणित होते हुए देखते थे। मतलब जिस प्रकार का व्यक्ति वो बनना चाहते थे वैसे व्यक्ति वो बन चुके हैं। ऐसी इमेज, ऐसा चित्र उस उस झील के पानी की सतह पर देखते थे। यदि वे अपने जीवन में अनुशासन के गुणों की वृद्धि करना चाहते थे तो वे अपने आप को दिन निकलने से पहले उठते हुए देखते थे और कठोर शारीरिक श्रम करते हुए देखते थे, एक्सरसाइज करते हुए देखते थे। अपनी इच्छाओं को बढ़ाने के लिए कई दिनों का मौन रखते हुए कल्पना दर्शन करते थे। यदि जीवन में वे अधिक आनंद चाहते थे तो झील में देखकर अनियंत्रित रूप से हंसते हुए या जब कभी अपने किसी भाई या बहन से मिलते उस समय मुस्कुराते हुए कल्पना दर्शन करते थे। यदि उन्हें साहस की इच्छा थी तो चुनौती अथवा संकट के समय वे अपनी तस्वीर ताकत के साथ अभिनय करते हुए देखते थे और वो सारे गुण उन योगियों के अंदर उतरने शुरू हो जाते थे। क्योंकि इस किताब में बताया है कि हमारा जो मस्तिष्क है वो तस्वीरों द्वारा काम करता है, सिर्फ सोचने से वो काम नहीं करता है। वो तस्वीर जब तक उसे नहीं दिखती है तब तक उसके ऊपर वो काम नहीं करेगा। और ये जो तस्वीरें होती है दोस्तों, हमारी आत्म छवि को प्रभावित करती है, यानी कि हमारी सेल्फ इमेज को प्रभावित करती है। और जैसे हमारी सेल्फ इमेज होती है वैसे ही हम सोचते हैं, वैसे हम काम करते हैं और वैसे ही हम प्राप्त करते हैं। और जब हम हमारे मस्तिष्क के चलचित्र पट पर वो प्रेरणात्मक कल्पनात्मक तस्वीरें दौड़ाने लगते हैं ना दोस्तों, वैसी ही हमारी जिंदगी बननी शुरू हो जाती है और उसी दिशा में हम आगे बढ़ने लग जाते हैं। अब सवाल ये उठता है, अगर ये टेक्निक इतनी काम की है तो क्या इसके लिए हमें झील की तलाश करनी पड़ेगी? इस किताब में ऑथर ने बताया है कि आपको झील की तलाश करने की जरूरत नहीं है, आप जस्ट अपने कमरे में बैठकर इसे कर सकते हैं। जब भी आपको इसे करना है तो सुबह के समय में कीजिएगा, ज़्यादा लाभदायी होगा, या फिर रात को सोते समय भी आप कर सकते हो। क्या करना है, अपने कमरे का दरवाजा बंद करना है, इसे एकांत में करना है ताकि कोई आपको डिस्टर्ब ना करे। अपना मोबाइल फोन स्विच ऑफ कर दीजिए सबसे पहले और आंखें बंद करके रिलैक्स अवस्था में बैठ जाइए और चार पांच बार गहरी सांस लेना है और सांसों को छोड़ना है, गहरी सांस लेना है और सांसों को छोड़ना है। इससे क्या होता है, आपका शरीर और मन पूरी तरह से रिलैक्स हो जाता है। और उसके बाद जिस क्षेत्र में आप प्रोग्रेस करना चाहते हो, जिस क्षेत्र में आप आगे बढ़ना चाहते हो, जिस प्रकार का व्यक्ति आप बनना चाहते हो, वो व्यक्ति आप बन चुके हो, ऐसा विजुअलाइज करना है। ऐसी तस्वीर अपने मस्तिष्क को दिखानी है कि वो इंसान आप बन गए हो और बहुत ही खुश महसूस कर रहे हो।
जैसे मेरी अल्सरेटिव कोलाइटिस की बीमारी को ठीक करने के लिए मैं ये विजुअलाइज करता था कि मेरा शरीर पूरी तरह से स्वस्थ हो चुका है, मेरे शरीर की हर एक सेल स्वस्थ हो चुकी है, और जब मैं पूरी तरह से स्वस्थ हो जाऊंगा तो कैसे दिखूंगा, लोगों से कितने कॉन्फिडेंस के साथ मिलूंगा, कितनी मुस्कुराहट होगी मेरे चेहरे पे, कितनी प्रसन्नता होगी, वो व्यक्ति मैं बन चुका हूँ, वो स्वस्थ व्यक्ति मैं बन चुका हूँ। ऐसा विजुअलाइज मैं करता था, अपने मस्तिष्क को ऐसा मैं चित्र दिखाता था। जो भी व्यक्ति आप बनना चाहते हो और वो आप बन चुके हो, जस्ट उसकी तस्वीरें अपने मस्तिष्क को आप दिखाइए, अपनी मन की आंखों से देखिए। मैं बहुत सारे वीडियो में बताता हूँ कि हमारा सबकॉन्शियस माइंड जो है वो देख नहीं पाता है, लेकिन जो तस्वीरें हम उसे दिखाते हैं उन्हें हकीकत में तब्दील करना शुरू कर देता है। ये जो विजुअलाइजेशन टेक्निक है दोस्तों, बहुत बहुत कारगर है, इसे अपने जीवन में जरूर अप्लाई कीजिएगा। The monk who sold his Ferrari, ये बहुत ही अद्भुत किताब है। अगर आपको आपकी ज़िंदगी का सर्वांगीण विकास करना है तो ये किताब आपको जरूर पढ़नी चाहिए। उसकी लिंक चाहो तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दोस्तों मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में एक बहुत पावरफुल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, शुक्रिया।